Hello friends, good morning. Topic होगा आपका a thing of beauty. ये पोएम नंबर फोर है क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का, करवाया जाएगा आपको MCQ। सबसे पहले आपको a thing of beauty जो पोएम है उसके बारे में बताया जाएगा। पोएट के जो a thing of beauty के पोएट हैं John Keats, इसके बारे में जानेंगे, फिर पोएम को हम Explain करेंगे। बिल्कुल आपको ध्यान से मेरी बातों को सुनना है। Then after आपको top 30 MCQ करवाया जाएगा, objectives questions करवाया जाएगा और हर क्वेश्चन को Explain किया जाएगा हिंदी में। सो वीडियो को फ्रेंड्स like share कर दें और चैनल में फर्स्ट टाइम होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। आपका अपना चैनल है और कोई टाइप का छूट गया होगा वीडियो आपका क्लास ट्वेल्थ जो KVS PGT में पूछे जाएंगे। देखिएगा KVS PGT में जाइएगा, KVS PGT का मैंने बना हुआ प्लेलिस्ट, वहाँ पे सब वीडियो आपको मिल जाएगा। एलेवेंथ और ट्वेल्थ का बेस्ट है। आइए फ्रेंड्स सबसे पहले जानेंगे a thing of beauty के जो पोएट हैं John Keats के बारे में। देखिए फ्रेंड्स John Keats का जो है बॉर्न, वो देखिए कब हुआ था, 1795 में John Keats का बॉर्न हुआ था, यानी कि जन्म हुआ था। अगर बात किया जाए फ्रेंड्स John Keats का डाइड कब हुई थी, देखिए फ्रेंड्स मृत्यु इनका हो गया था 1821। अगर आप देखेंगे 1795 से लेकर 1825 में तो आपको दिखाई कितने पड़ेंगे, इधर हो गए हैं फाइव, मतलब 26 अबाउट मात्र ईयर इनका हुआ था, जो कि वो अपने लाइफ में बहुत कुछ किए थे, इतना बहुत ही कम समय में रहे थे। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, ये जो है a thing of beauty क्या बताएं, John Keats इसके पोएट है। ठीक है, इस पोएम के बॉर्न कब बताएं 1795, डाइड कब हो गया 1821। एक ब्रिटिश romantic poet थे और इनका ट्रेन था सर्जन में। कीट्स जो है वो डिसाइड करते थे डेवोट समर्पित थे अपने होली पोएट्री पे। और कीट्स जो है सीक्रेट था, अपने पावर को स्वे करते थे, प्रभावित होता था और डिलाइट द रीडर्स, मतलब बहुत ही जो है पढ़ने वाले को बहुत ही हैप्पी और आनंद लगता था और इनका हर तरह से बहुत ही अच्छा किया गया। देखिए फ्रेंड्स ये जो है पोएम ये लिया गया है आपका इंडिमियन से। किसके, देखिए ये जो पोएम है आपका a thing of beauty, ये लिया गया है आपका इंडिमियन से लिया गया। किससे लिया गया, एक्सपर्ट फ्रॉम पोएम इंडिमियन से लिया गया। एक पोएटिक रोमांस थे। अब पोएम जो है बेस्ड किया जाता है ग्रीक लीजेंड पे बेस्ड करता है। ठीक है, और यह जो है लिव्ड ऑन माउंट लैटमस और ये सिंथिया के बारे में बताता है। ठीक है फ्रेंड्स, और यह thing of beauty जो है एक यूनानी कथा पर क्या होती है, एक आधारित है, जिसमें एक बहुत ही सुंदर जो है चरवाहा और कवि जो है माउंट लैटमस रहता था। चंद्रमा की देवी सिंथिया की एक झलक देख ली थी। तो आइए जानेंगे फ्रेंड्स, तो वहाँ पे एक युवा जंगलों और समुद्रों में क्या रहता है, भटकता रहता है। आइए जानेंगे, बहुत ही सुंदर पोएम है आपका a thing of beauty. देखिए फ्रेंड्स, कहता है a thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness but will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. तो कहता है thing of beauty जो है हमेशा हमेशा के लिए सुंदर देती है, ठीक है, और इसकी सुंदरता क्या होती है, हमेशा बढ़ती रहती है, है ना। Loveliness increases, it will never pass, और ये कभी भी समाप्त नहीं होने वाली चीज सुंदरता होती है, बल्कि एक शांति भरी ठंडी छाया सभी को देती है, भरी नींद, सपनों की भरी नींद देती है, और ये स्वास्थ्य करती है और आरामदायक सांस भांति भांति होती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये कहता है स्टांजा नंबर आपका फर्स्ट में। Therefore on every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth, spite of despondence of the inhuman dearth, of noble natures of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways, made for our searching, yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirit. देखिए फ्रेंड्स, ये जो स्टांजा है आपका, इसमें कहता है एवरी मोरो को मतलब होता है फॉलोइंग डे, टुमारो आने वाला कल को बोलते हैं मोरो, ठीक है। प्रतिदिन क्या है, फूलों की माला हम बनाते हैं, ठीक है, फ्लावरी बैंड पृथ्वी से बांधे रखता है, और जो है उन सुंदरता को क्या करता है वो हम संसार को लगाव बढ़ाती है, और इसके संसार में निराशा जो होती है वो अच्छे स्वास्थ्य वालों के लोगों की कमी और मायूसी है। संसार में क्या है, घटियापन भी बहुत लोग हैं लोग और मक्कारी भी लोग हैं, उसके बाद भी किसी भी प्रकार की सुंदरता हमारी आत्माओं के अंधेरे में पर्दा क्या करती है फ्रेंड्स, हटा देती है। सुंदरता जहाँ पे अगर आती है तो हर तरह का जो है वहाँ पे अच्छाई आपको दिखाई पड़ेगा। मतलब अगर ब्यूटीपन कहीं मिलता है तो बिल्कुल हर चीज़ को वो नीरस आपका अंधकार को वो दूर कर देती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका प्रश्न नंबर टू था। सर थर्ड कहता है such the sun and moon. देखिए यहाँ पे कंपेयर किया गया है आपका, देखिए सन से किया गया है, उसके बाद देखिए फ्रेंड्स मून से किया गया है, ट्रीज ओल्ड से किया गया, यंग से किया गया है, सैडी बून से किया गया, सिंपल सीप से किया गया, डैफोडिल्स मीन्स नरगिस का फूल होता है फ्रेंड्स, देखिए उससे भी यहाँ पे मतलब हर चीज़ को सुंदरता के बारे में यहाँ पे दिखाया गया है, कंपेयर किया जा रहा है, और एक अमृत का फव्वारा हमेशा स्वर्ग के किनारे से हमारे ऊपर टपक रहा है। अर्थात कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स, जो है सुंदरता आने की ब्यूटी जो है वो अमर है, अमर आने की इमोर्टल है, मतलब शाश्वत है, कभी ये मरती नहीं है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो बहुत इंपॉर्टेंट आप बता दिए हैं लाइन। चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो अब हम MCQ को Explain करते हैं। आइए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर देखिए, फर्स्ट आपका MCQ का होगा, what kind of a poet was John. देखिए जॉन पोइट्स किस प्रकार के पोइट थे बताना। देखिए एक romantic poet बता दिए आपको, John Keats एक romantic poet थे, इनका बॉर्न 1795 में हुआ था। तो वन का option number D right answer होगा। आइए बढ़ते फ्रेंड, देखिए क्वेश्चन नंबर टू नंबर की ओर। Who is the poet of a thing. देखिए कह रहा है कि पोएट बता दिए आपको, a thing of beauty के जो है पोएट वो John Keats है, मतलब जॉन के पास बहुत सुंदरता की है, हर चीज का कीट है। यानी कि क्या हो जाएगा फ्रेंड, देखिए John Keats हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का। आइए देखिए बढ़ते फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्ड नंबर की ओर। From where has this poem a thing of beauty been taken. यह पोएम जो है कहाँ से लिया गया था बता दी, देखिए इंडिमियन से लिया गया। कहाँ से लिया गया? इंडिमियन से, जो एक पोएटिक, याद रखिएगा फ्रेंड्स, रोमांस, रोमांस है। याद रखिएगा a thing of beauty लिया गया था इंडिमियन से, और जो एक पोएटिक रोमांस है। तो थर्ड का option number A right answer होगा। आइए देखिए बढ़ते फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। Who is Endymion. देखिए इंडिमियन यहाँ पे कौन है आपको ये बताना है। एक वर्कर है, ऑफिस हुआ है, यंग चाइल्ड एक यंग शेफर्ड है। ठीक है फ्रेंड, बताना है। देखिए ये इंडिमियन जो है कि यंग शेफर्ड है, मीन्स फोर का option number D right answer हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। Where did the poet and Endymion live. कवि जो है इंडिमियन कहाँ रहते हैं आपको देखिए वो बताना। वो रहते हैं ऑन माउंट लैटमस में, जो अबाउट बताएँ पोएट के बारे में बताए थे माउंट लैटमस के बारे में। आने की जो है पोएट John Keats और इंडिमियन दोनों रहते हैं माउंट लैटमस में। Option number D right answer. आइए देखिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स नंबर की ओर। Whom did the enchanted youth resolve to seek. किसे जो है इंचेंटेड यूथ ने क्या किया, रिसॉल्व किया था सीक को। ठीक है, देखिए वो रिसॉल्व जो करने वाले थे वो सिंथिया द मून गॉडेस। ठीक है, तो option number D right answer. आइए बढ़ते फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर आपका सेवन नंबर की ओर। What are the things of beauty mentioned in the poem. देखिए क्या क्या चीज जो सुंदरता जो है इस पोएम के माध्यम से दर्शाया गया है, मेंशन किया गया। देखिए बता दिए सन एंड मून के बारे में किया गया है, यंग ट्रीज एंड स्ट्रीम्स के बारे में किया गया है, फ्लावर्स फूलों के बारे में किया गया। मतलब यहाँ पे ऑल ऑफ दी जो है फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा सेवन नंबर का। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर देखिए आपका एट नंबर की। देखिए एट नंबर कहता है यहाँ पे which things cause suffering to human beings. देखिए वो कौन सी चीज है जो ह्यूमन बींग्स को सफरिंग करती है, पीड़ित करती है। Lack of virtue in human acts, withering flowers, blooming flower. देखिए ब्लूमिंग खिलना होता है, फ्लावरिंग फ्लावर्स, तो हो गया। देखिए वर्च्यू मतलब अच्छे गुण वालों की कमी है, तो यहीं पे क्या कर रहा है, सफरिंग पीड़ित देता है।
एट का option number A correct answer होगा। आइए देखिए बढ़ते फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर आपका नाइन्थ नंबर की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है what does Endymion do to seek goddess. ठीक है, कौन करता है इंडिमियन सीक गॉडेस, यानी गॉडेस मतलब होता है देवी। ठीक है फ्रेंड्स, ये करता है वांडर्स थ्रू फॉरेस्ट। तो option number D right answer ninth number का। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन नंबर की ओर। How is a thing of beauty joy forever. देखिए कहता है हमेशा जो है कैसे वो जॉय फॉर एवर होती है, कैसे होती है। देखिए friends, because its beauty never ends, beauty जो है कभी सुंदरता खत्म नहीं होती है, and leaves a lasting impact, और लास्ट तक क्या करती है, प्रभाव छोड़ती है। मीन्स टेंथ का option number D right answer होगा। आइए देखिए बढ़ते फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर इलेवन नंबर की ओर। What is the message of the poem. देखिए यह जो है poem a thing of beauty क्या मैसेज देती है वो आपका बताना है। तो ब्यूटी कभी नहीं खत्म होती, beauty lifts spirits high, beauty is a joy forever, मतलब सभी चीज के मैसेज देती है। इलेवेंथ का option number D right answer. आइए देखिए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व नंबर की ओर। What does a thing of beauty do for us, हम लोग के लिए कैसे जो सुंदरता लाती है। देखिए गिव्स होप, आशा लेके, हैप्पीनेस खुशियाँ लेके, रिमूव्स पेन सफरिंग मतलब दर्द और सफरिंग को हटाकर, ऑल ऑफ दीज यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ट्वेल्थ नंबर का। आइए बढ़ते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टीन नंबर देखिए की और। What is the endless fountain and what is its effect, कैसे ये इफेक्ट करता है एंडलेस फाउंटेन। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ बताया गया आपको एंडलेस फाउंटेन, ठीक है, जो कभी खत्म नहीं होती है ना, तो इस चीज का यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यूज किया गया है, तो आपको बताना है थर्टींथ नंबर का। देखिए फ्रेंड्स हो जाएगा a thing of beauty is endless fountain and it gives happiness, ये हैप्पीनेस देती है। Option number C right answer. आइए देखिए बढ़ते हैं फोर्टीन नंबर की ओर। What does a thing of beauty joy forever mean, इसका मतलब क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स वो आपको बताएं, इसका मतलब होता है it will keep giving happiness, ये एक खुशियां लाती है बहुत लंबे समय तक। Option number right answer fourteen number का। आइए बढ़ते हैं fifteen number. What is beauty in Keats opinion, जो है ब्यूटी क्या राय देती है, ठीक है, इसके लिए ये जॉय फॉर एवर हमेशा क्या है, ये खुशियां लाती है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं सिक्सटीन नंबर की ओर। देखिए friends what is the concept of beauty, की ब्यूटी का जो है कॉन्सेप्ट क्या है, तो, तो मतलब होता है मेन चीज, मेन विचार जो है ब्यूटी का, वो क्या करती है। देखिए फ्रेंड्स वो लाती है हैप्पीनेस, खुशियाँ लाती है, लाती है कि नहीं, एकदम लाती है। तो ये quality which always gives happiness लेती है। तो option number D right answer sixteen number का। आइए बढ़ते हैं सेवनटीन नंबर की ओर। Do we experience things of beauty only for a short time, क्या ये शॉर्ट टाइम के लिए होता है? नहीं, ये शॉर्ट टाइम के लिए नहीं होता है, ये बहुत लॉन्ग टाइम के लिए होता है। नो तो हो जाएगा नहीं। They make a lasting impression of happiness, ये लास्ट तक हैप्पीनेस खुशियाँ बनी रहती है। Option number D right answer हो जाएगा। देखिए फ्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट है।
आइए बढ़ते हैं एट्टीन नंबर की ओर। हु सेड, किसने कहा that a thing of beauty is a joy forever. Beauty जो है सुंदरता हमेशा के लिए बनी रहती है। ये John Keats, ये किसके द्वारा कहा गया था फ्रेंड्स? ये John Keats के द्वारा कहा गया था। तो ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर होगा एटीन्थ नंबर का। आइए बढ़ते हैं नाइनटीन नंबर की ओर। How does a thing of beauty provide shelter and comfort लाती है, ठीक है, शेल्टर मतलब आश्रय और कंफर्ट देती है। By giving a sense of joy and happiness से, by removing pain and suffering से, लाइक अ बोवर से, ऑल ऑफ दीज यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो इन डी नंबर, तो नाइनटीन का ही पढ़ते हैं ट्वेंटी नंबर को। Whose loveliness will keep on increasing, increasing मतलब कौन बढ़ाता है लवलीनेस को, जो है सुंदरता को, आने की जो है प्यारपन को, वो कौन बढ़ाता है? तो ऑफ ऑल जितनी भी ब्यूटीफुल चीज़ें हैं वो बढ़ाती। ट्वेंटी का option number D right answer. आइए बढ़ते हैं ट्वेंटी वन नंबर की ओर। Write the phrase which means it is immortal. इसका मतलब इमोर्टल मतलब होता है शाश्वत, अमर, जो कभी मरता नहीं है, उसे कहते हैं इमोर्टल कहा जाता है, ठीक है। It will never fade, never pass nothingness, it will never cease, it will be keep giving happiness for a longer time, ठीक है। It will never pass in nothingness, उन्हें कभी पास नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ट्वेंटी वन नंबर का। आइए बढ़ते हैं ट्वेंटी टू नंबर की ओर। देखिए ट्वेंटी टू नंबर कहता है आपका व्हाट इज अ बोवर। देखिए फ्रेंड्स बोवर क्या है? देखिए बोवर एक प्रकार का सैडी ट्री है। सैडी ट्री का मतलब क्या होता है? छायादार पेड़, ठीक है। तो एक सैडी ट्री है आपका, देखिएगा बोवर। तो ट्वेंटी टू का option number D right answer. आइए बढ़ते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर की ओर। Why do we need sweet dreams, health and quiet breathing बता दिए थे पोएम में। स्वीट सपना अच्छा देती है, हेल्थ स्वास्थ्य और quiet breathing, to have a healthy mind and body के लिए, टू हैव साउंड स्लीप के लिए, to have peace and happiness शांति और खुशियाँ के लिए। ऑल ऑफ दीज यहाँ राइट आंसर होगा ट्वेंटी थ्री नंबर का। आइए बढ़ते फ्रेंड ट्वेंटी फोर नंबर की ओर। ट्वेंटी फोर नंबर कहता है what are mighty dead in the poem. इसका मतलब क्या होता है माइटी डेड का? इसका मतलब होता है great respect worthy ancestors, specially dead emperors. Option number D right answer. आइए बढ़ते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर की ओर। What is the endless fountain of immortal drink का मतलब क्या होता है? ऑल द थिंग्स ऑफ ब्यूटी, भी चीज़ क्या है, सुंदरता लाती है। Option number D right answer. आइए बढ़ते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर। देखिए कि फ्रेंड्स क्या कहता है, व्हाट डज ब्रिंक मीन। देखिए ब्रिंक का मतलब क्या होता है वो आपको बताना है। An edge at the top, किनारा का जो है टॉप होता है उसका मतलब होता है ब्रिंक का मतलब। ट्वेंटी डी नाइट राइट आंसर हो गया, ठीक है। ट्वेंटी सेवन नंबर की बात है फ्रेंड्स, व्हाट डज इमोर्टल, देखिए इमोर्टल का मतलब क्या बताया, शाश्वत यानी कि अमर, ठीक है, जो कभी मरता नहीं है। इमोर्टल का मतलब क्या होता है, नेवर एंडिंग और एंडलेस, कभी ख़त्म नहीं होता है, कभी इसका ख़त्म है ही नहीं। तो option number D right answer. आइए बढ़ते हैं ट्वेंटी एट नंबर की ओर। ट्वेंटी एट नंबर देखिए कहता है what image does the poet use to convey that beauty is everlasting. कौन सा इमेज को यूज किया गया है इसमें, पोएट ने यूज किया है endless fountain of joy. Option number C right answer. आइए बढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर की ओर। What is the effect of immortal ink. देखिए इमोर्टल इंक का क्या प्रभाव पड़ता है, पड़ा आपको देखिए बताना है। इमेंस जॉय एंड हैप्पीनेस आता है। Option number C right answer. आइए आते हैं लास्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर। Pick the words from the poem which means stories magnificence के बारे में बताना है। वर्ड्स को क्या करना है, पिकअप करना है, द वर्ड्स को आपको चुनना है, ठीक है। चुनेंगे कैसे, टेल्स एंड ग्रैंडोर मतलब होता है, मतलब है विशाल एंड टेल्स। तो option number A right answer. आइए फ्रेंड्स समझ में आपको आ गया, मतलब आपको पिक द वर्ड स्टोरी का सिनोनिम क्या होगा, टेल्स का मतलब स्टोरी होता है, मैग्निफिसेंस का मतलब भव्यता, विशाल का मतलब होता है ग्रैंडोर, मतलब का सेम मीनिंग आपको ढूंढना था। आइए समझ में आ गया होगा। ये फ्रेंड्स आपके टॉप थर्टी आपको MCQ आने की ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करवा दिया गया। A thing of beauty जो क्लास ट्वेल्थ साथ साथ आपके KVS PGT के लिए भी टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। Okay friends, thank you.